नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके स्पेशल। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend Santosh santoshi. संतान का भटकना, बच्चे का पथ भ्रष्ट होना, संतान के विषय में एक अनोखी जानकारी हम देने जा रहे हैं। अगर आपका बच्चा या फिर बच्ची, देखिए पंचम भाव पर हमारी थीसिस कंप्लीट है, पंचम भाव पर हम स्पेशलाइज्ड हैं, पंचम भाव पर हमने गहन शोध किया है। संतान भाव है ये, प्रेम भाव है ये, मक्खन भाव है ये, लक्ष्मी भाव है ये, जन्म भाव है ये, उदर भाव है ये, पेट छाती के नीचे का भाग। पंचम भाव बहुत बलवान होता है। पंचम भाव का नैसर्गिक कारकत्व सूर्य और बृहस्पति के पास है। बृहस्पति कैसे आ गया? पंचम से पंचम नवम भाव, तो वो मक्खन दोनों मर्ज हो जाता है। आपके बच्चे, आपका संतान दो ही स्वरूप में आपके पास प्रादुर्भावित होते हैं, जन्म पाते हैं। या तो आपका खाए हैं प्रारब्धानुसार तो उतारने आए हैं, आप उनका खाए हैं तो वसूलने भी आ जाते हैं। कई बार हमारे संतान हमसे वसूली करते हैं, कई तरह से वसूली करते हैं। गलत रास्ते पे चले गए, जुआ खेल रहे हैं, पकड़ा गए, जेल गए, जमानत लिया, घूस खिलाया, लाख दो लाख फूंक दिया। कोई लड़की आदि का चक्कर आ गया, उसके साथ हो गया कांड, भोग रहे हैं माँ बाप। बिटिया है, अभी एक केस अक्सर आते रहते हैं, कर्नाटका का एक केस था, भाग गई लड़की 19 साल की। तो आपको आपका बच्चा अगर मानसिक, शारीरिक और आर्थिक त्रास दे रहा है, दुख दे रहा है, तो यह भी बहुत बड़े पितृ ऋण का परिचायक है। इसके पीछे का सिर्फ एक कारण आप देखेंगे तो पंचम पंचमेश का अष्टम अष्टमेश और राहु के साथ, या नहीं और राहु के साथ संबंध 16 आना निश्चित होगा।
न नारायण बलि काम करेगा, न नासिक त्र्यंबकेश्वर, न कुरुक्षेत्र, न हरिद्वार, कहीं का कोई उपाय काम नहीं करेगा सिवाय विधि विधान से भागवत के साथ गया जी में पिंडदान करा के। और यही अंतिम विकल्प है, मतलब ये लास्ट है, इसके बाद कुछ शेष नहीं रहता। आप ये कहें कि मान लीजिए कि वहां पर गए, हमने किया और फिर भी लाभ नहीं मिला, आमतौर पर तो ऐसा नहीं होगा, लाभ तो मिलना ही है, लेकिन फिर भी, फिर भी अगर नहीं होता है तो इसका कोई विकल्प फिर नहीं है। लेकिन हम पहले ही ये सोच रहे नहीं होगा, हम हाथ पे हाथ धर के थोड़ी बैठ जाएंगे। आप अस्पताल में ऑपरेशन के लिए जाते हैं, डॉक्टर साइन करवा लेते हैं कि भैया ऊंच नीच हुआ तो हम जिम्मेदार नहीं हैं, लेकिन आपका astrofriend ऐसा नहीं करता। हम कहते हैं कि होगा, नहीं हुआ तो हम जिम्मेदार हैं, क्योंकि हमने पकड़ लिया है बीमारी, हमने बीमारी पकड़ लिया है, और जब बीमारी पकड़ा जाती है तो इलाज तो हो ही जाएगा। <clears throat> हल्के में लिए थे क्या? लेकिन इसके लिए आपको कमर कसना पड़ेगा। अगर आप कहीं से भी एक प्रतिशत माइनस प्रतिशत आपको लग रहा है कि बच्चा ट्रैक गलत पकड़ चुका है, तो प्लीज रिक्वेस्ट है आपसे, आग्रह करता हूं कि आप जितनी जल्दी हो सके एक बार जन्मांक विश्लेषण करवा के और गया जी में सर्वपितृ तर्पण महायज्ञ का हिस्सा जरूर बने, क्योंकि ऐसा मौका भाग्य से और विरलों को मिलता है। लगभग 45 लाख लोग हमारे फॉलोअर हैं, जिसमें से 1 से 1.5 लाख एक्टिव लोग हैं और उसमें से 50 लोग भी बमुश्किल तैयार हो पाते हैं पिंडदान में सम्मिलित होने के लिए। जानते हैं क्यों? क्योंकि उनका भोग प्रबल होता है, उनको दुख उठाने के लिए प्रकृति ने दिया है। तो हमारी बात इधर से सुनेंगे, इधर से निकाल देंगे, कोई विकल्प नहीं है। तो आपको हम सिर्फ इसलिए संकेत देते हैं कि आप समझें, बिना कुंडली दिखाए समझें कि हाँ आपके ऊपर पितृ ऋण है, आप इसकी शांति करा लीजिएगा। इंतजार कर रहे हैं, नंबर आपके सामने है nine three five four six one nine two five zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero double four seven triple zero. Call करने से बचिएगा, डायरेक्ट व्हाट्सएप करिएगा, हमारे यहाँ से पूरी डिटेल आपको भेजी जाएगी। धन्यवाद, नमस्कार।